रश्मी के भाई गौरव का फूटा गुस्सा रश्मी को अरहान से बच के रहने की सला दे रही है क्या अरहान बाकई में दोके बाज है? बिग बॉस 13 के अब तके सफर में हर कंटेस्टेंट अपने अग्रेशन और इमोशन्स की वज़र से चर्चा में रहते है वही रश्मी देसाई के साथ कुछ ऐसा हुआ जो सब के लिए काफी शौकिंग था पिछले वीकेंड के वार वाले एपिसोड में हो सल्मान खान ने कुछ ऐसा खुलासा किया जिसने रश्मी और घर के अंदर मौजूद उनके बॉइफ्रेंड अरहान खान के साथ उनके रिष्टे को बदल के रख दिया सल्मान ने रश्मी को बताया कि बाहर अरहान का एक बच्चा है जो रश्मी को नहीं पता था सलमान के इस बयान से घर का पूरा माहौल चेंज हो गया पर वही दूसरी तरफ अरहान शेफाली बग्गा से कहते हुए दिखाई दिये की खतम हो चुकी थी रश्मी देसाई रोड पर थी वहाँ से लेकर यहाँ तक मैं रश्मी को कैसे लेकर आया हूँ मैं ही जानता हूँ यह बात सुनके रश्मी के भाई गौरव को काफी गुसा आया और उन्होंने एक न्यूस पोटल को इंटरव्यू देते वक्त कहा मेरी बहन कभी भी रोड पर नहीं थी मुझे नहीं पता कि वो इस प्रकार की चीज़े क्यों बोल रहा है अपने पार्टनर से ये सब सुनना आसान नहीं होता इसके साथ हाली में वीकेंड का वार का हुआ इवेंट भी काफी परिशान करने वाला था और अब वो मेरी बहन के बारे में बोल रहा है कि वो रोड पर थी सौरी लेकिन ये सब काफी परिशान करने वाला है गौरफ से जब पुछा गया कि अरहान का शादी शुदा होना आपको चौकाने वाला है या नहीं तब उन्होंने कहा ये सिफ मेरे लिए ही नहीं पूरे परिवार के लिए चौकाने वाला है मेरे पास शब्द नहीं है घर से एक बार एविक्ट होने के बाद अरहान को फिर घर में आने का मौका मला था और आते ही अरहान ने रश्मी को प्रपोस किया और कहा कि वो घर में ही उनसे शादी करना चाहते है पर रश्मी ने मना कर दिया आपको क्या लगता है रश्मी और अरहान का प्यार सच्चा है या फिर अरहान रश्मी के नाम का इस्तमाल कर रही है बिग बॉस से जुड़ी सारी ताजा तरीन खबरों के लिए देखते रही टेली मसाला